डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज हमारा टॉपिक है cross examination. Simple cross examination के बारे में कि क्रॉस एग्जामिनेशन होता क्या है। अगर आप वर्ड देखें क्रॉस, तो इस, इसका मतलब क्या होता है? हिंड्रेंस, टू प्रिवेंट, ठीक है, किसी चीज़ में रुकावट डालना, किसी चीज़ को रोकना, जो उसने पहले काम किया हो उससे जो है उसको जो है उनसे रोकना कि आपने ये सही नहीं किया। आ रही बात समझ में? मतलब क्रॉस एग्जामिनेशन मतलब जो उसने बात की है उसी बात के अंदर रहकर उनसे हकीकत निकालना को क्रॉस कहते हैं, क्रॉस एग्जामिनेशन। तो आइए Law of Evidence के अंदर क्रॉस एग्जामिनेशन होता क्या है, क्रॉस एग्जामिनेशन कौन करता है, ठीक है। When a witness examined by the opposite party are, मतलब जब कोई केस है और उसके अंदर हमारे पास वकील नहीं है, काउंसिल इंगेज नहीं किया, तो फिर जो गवाह है उससे दूसरी पार्टी अगर कुछ पूछताछ करेगी कोर्ट के अंदर तो उसको कहेंगे क्रॉस एग्जामिनेशन, ठीक है। या फिर अगर उस पार्टी का वकील है तो फिर जो पार्टी कोर्ट में जिसकी गवाही हो रही है ना, उससे दूसरी पार्टी का काउंसिल अगर उनसे पूछताछ करे तो उसको क्रॉस एग्जामिनेशन कहते हैं। फॉर एग्जांपल ए ने सूट फाइल किया बी पर, ठीक है, अब ए का गवाही चल रही है, ठीक है, अब बी का काउंस बी या फिर बी का काउंसिल मतलब बी का एडवोकेट अगर ए से पूछताछ करे तो इसे कहते हैं क्रॉस एग्जामिनेशन। आ रही बस यहाँ तक बात क्लियर है। इसके प्रिंसिपल्स क्या है? वो ओरल होगी, पूछताछ ओरल होगी। आ रही बात समझ में? उसके अंदर लीडिंग क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या नहीं? बिल्कुल पूछे जा सकते हैं, लीडिंग क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जब एग्जामिनेशन क्लियर हो जाएगी क्रॉस एग्जामिनेशन, तो उस गवाह से साइन ली जाएगी और जो जज है वो भी उन पर साइन करेंगे, ठीक है। इसका मकसद क्या होता है क्रॉस एग्जामिनेशन का? सिंपली आप देख ले तो चेक क्रेडिबिलिटी ऑफ विटनेस, जो गवाह होता है ना उसकी सदाकत चेक करने के लिए कि ये कितना जो है सच्चा इंसान है, कितना सच्चा इंसान है या फिर कितना वो झूठा है। चेक ट्रूथफुलनेस कि कितनी सच्चाई है इनकी बातों में, कितनी सच्चाई है। इंट्रोड्यूस न्यू फैक्ट्स, इन्होंने जो बातें की है, फॉर एग्जांपल ए ने ये बातें की है, ठीक है, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये, ठीक है, पांच बातें की हैं, ठीक है। अब क्रॉस एग्जाम का मतलब क्या है कि कोई और नई चीज़ लेकर आ जाना, मतलब छठी चीज़, ये होता है क्रॉस एग्जामिनेशन। यहाँ तक बात क्लियर है? मतलब क्रॉस एग्जामिनेशन का असल जो पर्पस है वो होता है एक्सट्रैक्ट रियल फैक्ट्स, मतलब असल जो हकीकत है ना उसको वो जो निकाल लेना उससे। फॉर एग्जांपल ये इन्होंने पांच बातें की हैं, इन मास इनके अंदर से ही, इनके अंदर ही रहकर या इनसे बाहर रहकर ये बातें बाहर हैं, ठीक है, ये सारी बातें बाहर हैं। अब यहाँ पर लीडिंग क्वेश्चंस वो पूछ सकते हैं, ठीक है, इन्होंने ये बातें पांच की थी, अब लीडिंग क्वेश्चन इसके बारे में पूछ सकते हैं, इसको अंदर लेकर आ सकते हैं, मतलब ये छठी हो गई। मतलब ये तो इन्होंने बातें की थी मगर घुमा फिरा के अब दर असल जो हकीकत है वो सच्चाई जो है ना वो उनसे निकलवा ली, ठीक है, उनसे मुंह से निकलवा लेना को ही क्रॉस कहते हैं। यहाँ तक बात क्लियर है, बहुत सिंपल है। ये जो होता है ना हमारे पास क्रॉस एग्जामिनेशन कभी भी confined to relevant facts to which the witness testified in examination in chief. जो एग्जामिनेशन चीफ में कहा है, मतलब कितनी बातें की थी इन्होंने, इन्होंने हमारे पास पांच बातें की थी एग्जामिनेशन चीफ के अंदर, ठीक है, और इसके प्लीडिंग्स के अंदर मतलब इसके प्लेंट के अंदर भी पांच ही बातें हैं। कितनी बातें हैं? पांच ही बातें हैं। अब क्रॉस एग्जामिनेशन कभी भी उन पांच बातों पर नहीं रुकेगा, ठीक है। इसकी, इसका जो स्कोप है वो वाइड है, बहुत बड़ा स्कोप है, वो कहीं से भी सवाल पूछ सकता है। आ रही बात समझ? सिर्फ सिविल मैटर के अंदर जो है वो बैड कैरेक्टर या फिर जो है good character, previous good character या बैड कैरेक्टर वो रेलिवेंट नहीं होता है, मगर सिविल केसेस के अं-, जो है क्रिमिनल केसेस के अंदर आप कुछ भी पूछ सकते हैं। सिविल केसेस के अंदर भी आपको क्रॉस एग्जामिनेशन पूछने का पूरा हक है। यहाँ तक बात क्लियर है, बहुत सिंपल है। अगर फिर भी समझ ना आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। क्रॉस एग्जामिनेशन कौन करता है? क्रॉस एग्जामिनेशन हमेशा दूसरी पार्टी का जो काउंसल अगर कोई पूछताछ करे, ठीक है, तो इसको कहते हैं हमारे पास क्रॉस एग्जामिनेशन। यहाँ तक बात क्लियर है। अगर ए ने सूट फा-, फाइल किया बी पर, अब बी की गवाही चल रही है और इससे ए का काउंसल जो है उसे पूछताछ कर रहा है, तो ये हो गया क्रॉस एग्जामिनेशन। बहुत सिंपल है, अगर फिर भी समझ में ना आए तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इन पर डिटेल में तो हम अलग से एक लेक्चर बनाएंगे, मगर थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए ये लेक्चर्स में बना रहा हूँ कि एग्जामिनेशन चीफ क्या है, क्रॉस एग्जामिनेशन क्या है और हमारे पास री एग्जामिनेशन क्या है। यहाँ तक बात क्लियर है। एक स्टूडेंट की स्पेशली डिमांड थी कि सर छोटे से मखसूस लेक्चर बना दें, तीन चार मिनट्स की पाँच मिनट के अंदर थोड़ा सा सिंपली बता दें कि क्रॉस एग्जामिनेशन है क्या, एग्जामिनेशन चीफ क्या है और री एग्जामिनेशन क्या है, सिंपली फिर उन पर डिटेल में आप अलग से बात करें भले। Thank you so much.